हाकू जी, का से कबूतर। बच्चे, का से कबूतर। हाकू जी, का से ककड़ी। सोहन, गुरुजी यह कहाँ लिखा है? हाकू जी, अरे ओ मूर्ख, जो लिखा हुआ है उसे ही याद करोगे। का से कबूतर रटते रटते तुम लोग बोर नहीं हुए? ये पुस्तकें लिखने वाले भी कितने बुड़बक हैं। बसंती, यह बुड़बक क्या है? हाकू जी, बांग्ला भाषा का शब्द है, इसका मतलब होता है मूर्ख। बसंती, क्या आपको बांग्ला भाषा आती है? हाकू जी, मुझे बांग्ला क्या, अंग्रेजी। नारायण, यह अंग्रेजी क्या है? हाकू जी, children you are donkey, you are उड़ाइंग माई मजाक। बच्चे हंसते हैं। चुप, बड़ों का आदर करना सीखो। जो अपने गुरुजी की हंसी उड़ाता है उसे जीवन में अनेक कष्ट उठाने पड़ते हैं। बसंती, क्षमा गुरुजी। वह बच्चों को इशारा करती है। बच्चे उठकर चरण छूते हैं और क्षमा क्षमा कहते हैं। हाकू जी, अच्छा अच्छा, क्षमा किया, पढ़ो। खा से खरगोश, खा से खरगोश। हाकू जी, गा से गधा। बसंती, गुरुजी गा से गधा ही होता है और कुछ नहीं होता। हाकू जी, <laughs> अरे बिटिया, इस देश में पशु पक्षी ही ज्यादा हैं, इसलिए आदमी निगाह में ही नहीं आता, इसलिए गा से गधा पढ़ना पड़ता है। सोहन, सचमुच सारी किताबों को जानवरों से भर दिया गया है। हाकू जी, यदि मैं इस पुस्तक को लिखता तो देवी देवताओं से भर देता। का से कन्हैया, खा से ख से खा से खरदूषण। योगेश, गुरुजी वह तो दैत्य था। हाकू जी, देवता दैत्यों का तो साथ रहना ही है। जहाँ देवता वहाँ दैत्य, जहाँ भलाई वहाँ बुराई, जहाँ सुख वहाँ दुख। पगड़ी बांधे दुकानदार बना हुआ एक बच्चा आता है। दुकानदार, <laughs> राम राम हाकू जी। हाकू जी, कौन हो भाई? पहचाना नहीं। दुकानदार, मुझे नहीं पहचाना, मैं सेठ मटरूमल हूँ। हाकू जी, भाई पहचाना तो नहीं, पर बता कैसे आया है? कोई ताबीज चाहिए क्या? दुकानदार, नहीं हाकू जी, मुझे पेमेंट चाहिए। आप दो महीने पहले गेहूं की एक बोरी उधार लेकर आए थे। हाकू जी, हाँ हाँ याद है। गंभीर होकर, सेठ जी आपके भाग फूटे हुए हैं। दुकानदार, मेरे भाग फूटे हुए हैं? वह कैसे? हाकू जी, सेंट परसेंट ही नहीं, सेंट परसेंट पर पचास परसेंट और जोड़ दीजिए, उतने भाग फूटे हुए हैं आपके। दुकानदार नाराजगी से, आप क्या कहना चाहते हैं? मेरे भाग्य?
हाकू जी, भाई, यदि आपके भाग अच्छे होते तो मुझे आमदनी नहीं होती। भगवान की सौगंध है, जब से आपने गेहूँ की बोरी उधार दी, तब से फूटी कौड़ी भी नहीं कमाई, कोशिश में कोई कमी नहीं रखी। पर आदमी अपने भाग्य का ही कमाता है, रुक कर। अब ऐसा कीजिए, गेहूँ की एक बोरी और उधार भेजकर मुहूर्त पलटिए ताकि मेरी आमदनी हो और मैं आपकी एक क्या दो बोरियों के रुपए चुकाऊं। दुकानदार, पहले को छोड़ दूजे के पीछे भागूं, पहली भी ना पाऊँ और दूजी भी गवाऊं। हाथ जोड़कर, हाकू जी, जब आप पर राम राज़ी हो जाएँ, तब मेरे रुपए पहुँचा दें, मैं दूसरी बोरी नहीं देने वाला। हाकू जी, भाई आपकी मर्ज़ी, मेरे पास तो जैसे ही रुपए आवेंगे आपकी दुकान पर पहुँचा दूँगा। मेरी नीयत साफ़ है, कांच की तरह। राम राम। दुकानदार चला जाता है। नारायण, वाह गुरुजी वाह, क्या मुल्तानी टांग मारी है, सेठ चारों खाने से चित्त। हाकू जी, नहीं बेटा, जो सच बोलता है उसका बेड़ा भगवान पार करता है। इधर एक पैसे की भी आमदनी नहीं हुई है। चलो पाठ शुरू करें। सूरज निकलता है। बच्चे, सूरज निकलता है। हाकू जी, प्रतिदिन स्नान करना चाहिए। बच्चे, प्रतिदिन स्नान करना चाहिए। बसंती, गुरुजी, क्या कड़ाके की ठंड में भी? मेरी माँ तो हाथ मुँह धोकर इत्र लगा देती है बस, कहती है नहाने से जुकाम हो जाएगा। आज हाकू जी, अरे छींकती क्यों है? सोहन, गुरुजी इसे नहाने के नाम से ही जुकाम हो जाता है। हाकू जी, ऐसा होता है कभी? चलो बोलो, दांत को अच्छी तरह साफ़ करो। उसी समय सफ़ेद टोपी पहने लाला बना हुआ एक बच्चा आता है। हाकू जी, हाँ ये नेताजी, अभी तो चुनाव नहीं है, फिर आपके दर्शन कैसे हो गए? लाला, मैं नेता नहीं हूँ। हाकू जी, भाई हम हर सफ़ेद टोपी वाले को नेता ही कहते हैं, <laughs> मोटी बुद्धि के हैं ना। लाला, मुझे बातों के चक्कर में मत डालिए, आप मुझसे जो रुपए उधार ले गए थे उन्हें वापस कर दीजिए बस। हाकू जी, मैं रुपए उधार ले आया था? कब? लाला, पाँच बरस हो गए। हाकू जी, भाई मुझे तो याद नहीं।
इन पाँच बरसों में कितने उतार चढ़ाव आ गए। इस भागम भाग में किसे याद रहता है? सौ पाँच सौ रुपए। हाँ, पर्चा है। लाला, पर्चा तो नहीं है। पर्चा तो आपने लिखा ही नहीं। कहा था ब्राह्मण की बात का विश्वास नहीं करते। जानते हो मेरा नाम हाकू जी है। हाकू जी, भोले भाई, मुझे सारा इलाका जानता है, मुझे तो याद नहीं। यदि पर्चा भी लिखा होता तो तीन वर्षों के बाद रद्दी हो जाता। गंभीर होकर, सुन लाला, बही में एक खाता होता है, बट्टा खाता। यदि मैंने रुपए लिए हैं तो उन्हें बट्टे खाते में लिख दे, यानी गई भैंस पानी में। हाकू जी, ऊपर वाले से डरो, ऊपर भी एक अदालत है, इस जन्म का उस जन्म में देना पड़ता है। हाकू जी सोहन से, सोहन एक पन्ना और कलम दे तो। लाला से, लाला ऐसा करो, एक हजार रुपए मुझे और दे दो, मैं तुम्हें एक लाख का पर्चा लिख देता हूँ, अगले जन्म के लिए ले लेना, पर्चा लिखूं। लाला जाते हुए, कैसे कैसे बेईमान लोग हैं, पैसा ऐसे डकार जाते हैं जैसे रसगुल्ला, पर भगवान सब देखता है, उसके घर में देर है अंधेर नहीं। लाला चले जाते हैं। हाकू जी, कितने बदमाश लोग पैदा हो गए हैं। बच्चों, कोई बनिया बिना लिखा पढ़ी के फूटी कौड़ी भी देता है? बच्चे, नहीं। हाकू जी, बोलो, सच्चाई का फल मीठा होता है। बच्चे, सच्चाई का फल मीठा होता है। स्त्री बनी हुई एक बच्ची आती है। स्त्री, राम राम हाकू जी। हाकू जी, राम राम बाई, सुबह सुबह मंदिर जा रही हो क्या? स्त्री, मंदिर ही समझ लीजिए, आपके पास आना किसी मंदिर से कम होता है। हाकू जी, एक तू ही समझदार है इस शहर में। अरे हाकू जी का सारा जीवन परोपकार में ही बीत रहा है। स्त्री, मेरे रुपए का क्या हुआ? देखिए आपको मैंने कितनी जरूरत पर दिए थे। हाकू जी, इसमें कोई शक नहीं, पर तूने प्रसन्नता से रुपए नहीं दिए, दुखे मन से दिए। यह तो तू जानती ही है कि वह रुपए मैंने अपने भांजे की बीमारी पर लिए थे। यदि तू शुद्ध भावना से देती तो मेरा भांजा एकदम स्वस्थ होकर कमाने लगता, पर कुछ उसके भाग्य फूटे थे और कुछ तेरे। ना वह कमाने लायक हुआ और ना तेरे रुपए वापस दे सका। स्त्री, मैंने रुपए शर्त पर थोड़ी ही दिए थे। हाकू जी, यह सच है, मैं तो जमानती हूँ ना। मैंने यह जरूर कहा था कि यदि मेरा भांजा रुपए नहीं देगा तो मैं दे दूंगा। वह बेचारा इनकार थोड़ी ही कर रहा है। अरे पगली, मेरा भांजा तो तुम्हारा भी भांजा हुआ ना, जरा मौसीपन का धर्म निभा। फिर भी मैं कल उससे मिलूंगा। जा जा, सुबह सुबह मंदिर जाया कर। इन तकाजों के फेर में अपना लोक परलोक मत बिगाड़। राम राम। बच्चों पढ़ो।
दया धर्म का मूल है। बच्चे, दया धर्म का मूल है। हाकू जी, अच्छाई कर भूल जा। बच्चे, अच्छाई कर भूल जा। हाकू जी, जाओ, अपने अपने घर जाओ। हाकू जी उठते हैं। पृष्ठभूमि में घंटा बजने की ध्वनि होती है। पर्दा गिरता है।